सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पर लकड़ी का बना हुआ है, मटकी पकड़े हुए हैं एक महिला। ये काफ़ी पुराना लग रहा है। ये तो बहुत बढ़िया बनाए हो आप। थोड़ा कहाँ? हाँ हाँ हाँ, हल्का लकड़ी का है ये। यकीन नहीं होता कि लकड़ी का इतना चमकदार और इतना बारीकी से कलाकारी किया गया है। छोटा सा देख सकते हैं, बच्चा भी है साथ में और एक माँ शायद रखी हुई है अपने बच्चे को गोद में, ऐसा लग रहा है। बाप रे, बहुत अच्छा कलाकारी किया किया हुआ। वाह, ये भी लकड़ी का बताइए, बुद्ध की प्रतिमा है।
हाँ, ऐसे अलग अलग डिजाइन करके अंदर बल्ब भी डाल सकते
अच्छा, बल्ब भी डाल सकते हैं।
हैं। हमारे छोटे भाई करते हैं।
सर आपको इसमें दर्शाया गया है
तीस हजार के।
तीस हजार के क्षेत्र में राज्य स्तरीय हस्तशिल्प पुरस्कार विजेता बस्तर काष्ठ शिल्प रामनाथ कश्यप, बहुत बहुत बधाई हो, बहुत बढ़िया। एक ऐसे घर में जहाँ पर हम जहाँ तक नज़र डाल रहे हैं, कहीं न कहीं किसी न किसी माध्यम से टुकड़े के रूप में या फिर खंडित रूप में छोटी छोटी मूर्तियों के अवशेष और इस प्रकार से देख सकते हैं बड़े बड़े लकड़ियों में बनाया गया हमको ये चित्रकला दिखता है, ढोकला आर्ट दिखता है, बस्तर आर्ट दिखता है यहाँ पर। और जैसे देख सकते हैं यहाँ पर ही रखा है ये हाँ, मतलब यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें जो है ऐसी ही बिखरे हुए दिखेंगे और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बनाते हैं भैया के यहाँ के, और लकड़ियों का बनाते हैं। देख सकते हैं जो पूरा आर्ट है लकड़ियों का बना हुआ है, बस्तर आर्ट हो या फिर मूर्तियाँ हो देवी देवताओं की, सब लकड़ी के हैं। बस्तर का राधा कृष्ण बोलते हैं इसको।
हाँ,
ठीक,
ऐसे गिरेगा नहीं है।
नहीं गिरेगा।
हाँ,
अरे वाह, ये तो जादू हो गया। ये कितना टाइम तक घूमता रहेगा ये ऐसा?
वो अपना <laughs> ऐसा ही घूमता रहेगा।
हाँ, दिन भर दस से पंद्रह मिनट घूमता रहेगा वो।
नहीं, दस पंद्रह मिनट। हाँ,
वाह, ये तो बहुत अच्छा कलर। इसका ऐसा आप कब से करते आ रहे हैं ऐसा?
ये तो हमारे खानदानी है ना।
खानदानी सीखते आए हैं और आपके भी बच्चे सीख गए हैं।
हाँ, क्या है। हाँ, अभी हमारे बच्चे, हमारा दादा परदादा से करते
हाँ, और यही जीवन यापन करने का साधन है, पहले से करते आ रहे हैं।
बस यही है अपना। पहले से पीढ़ी पीढ़ी, चार पीढ़ी, पाँच।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Brajraj CG TOURIST GUIDE और अभी मैं हूं बस्तर के अंचल पर, छत्तीसगढ़ राज्य। और यहाँ पर जो ढोकला आर्ट है जो लकड़ियों में बेल मेटल में बनाए जाते हैं, तो वैसे ही हम एक ग्राम में पहुँचे हैं। इस ग्राम का क्या नाम है भैया?
भोंड
भोंड गाँव। इस गांव में ये भैया हैं जिसका नाम है रामनाथ कश्यप और दशरथ दशरथ कश्यप।
दशरथ कश्यप। हम्म,
तो ये दोनों भाई हैं, है ना?
और इनका पूरा परिवार जो है पहले से ही पुरखा दर पुरखा ऐसे कलाकारी करते आ रहे हैं। और जिस प्रकार देख रहे हैं मेरे हाथ में पुरस्कार है जो इनको मिला मिला हुआ है। और भैया जो है काफ़ी दूर दूर तक भी अपने कला को प्रदर्शन दिखा चुके हैं और इनको कई बार सम्मानित भी कर चुके हैं और इनको अभी प्रति माह पेंशन के रूप में पाँच हज़ार रुपये मिल रहा है है ना भैया, सरकार द्वारा। ऐसा मतलब हमको देखने को मिलता है हमारे समाज में, देश में। अगर हम अपनी कला को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाने के प्रयास करते हैं तो एक दिन सफलता जरूर मिलती है। और इनके पूरे परिवार इसमें काम कर रहे हैं, ये जानकर मुझे काफ़ी खुशी हुआ। और अपने बच्चों को भी ये पूरा सिखा के बैठे हैं और सीख रहे हैं। और ये बड़े बड़े पत्थरों पर और पत्थरों के साथ साथ लकड़ी पर बेल मेटल लोहा का ऐसे बनाते हैं कलाकारी। और कुछ उदाहरण आपके सामने हैं जिससे हम आज आपको रूबरू कराने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं भैया के घर से और क्या क्या बनाए हैं इसको देखते हैं और कितना दिन लगता है, कितना समय लगता है इसको जानेंगे। और पीछे आप देख सकते हैं लकड़ियों के बने हुए कुछ सामानें भी हैं और जो हमारी छत्तीसगढ़ की कला संस्कृतियों को पहचान दिलाती है एक आर्ट के माध्यम से। तो भैया आप अपने कला को प्रदर्शन के लिए कहाँ कहाँ गए हैं अभी तक?
ये अभी तो मैं दिल्ली, अहमदाबाद, बॉम्बे, इधर आपका बेंगलोर, कर्नाटक, उड़ीसा, पूरा भुवनेश्वर उधर पूरा गया हूँ।
हाँ। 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 अच्छा, तो कैसा रहा आपके बचपन से और अभी तक का सफ़र?
बस हाँ तो अभी थोड़ा पहले तो उतना इसका वो नहीं रहा, सम्मान नहीं मिल पा रहा था।
हाँ। सम्मान नहीं मिल पा रहा था।
अभी अभी इसका तो बहुत हमें भी अच्छा लग रहा है, इससे सम्मान भी मिलता है, वो तो मेहनत का पैसा तो मिल ही जाता है।
हाँ। अच्छा। और पेंशन भी सरकार ने लागू कर
अभी हाँ अभी लागू किया इसका अच्छा लग रहा है।
तो अच्छा लग रहा आप लोग को भी। आपने कभी सोचा था कि आपको पेंशन मिलेगा?
नहीं सोचा नहीं था, लेकिन कोशिश था कुछ इनाम पाऊँ ऐसा।
हाँ।
अभी भी राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए अभी भी कोशिश में हूँ, अभी आगे कुछ कर पाऊँ ऐसा।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
और कुछ लोगों को भी, बहुत सारे लोगों को सिखाया मैंने यहाँ, वो चार से पाँच सौ लोगों से ज़्यादा सिखाया।
कितने लोगों को सिखा दिया अभी तक लगभग आप?
पूरा गाँव भर के लोग
पाँच सौ से पाँच।
हाँ अभी पूरे गांव इसी से जीवन यापन कर रहा है सर, पूरे भंड गांव।
अच्छा, पूरा ये गांव कला शिल्प के लिए प्रसिद्ध होने वाला है।
हाँ प्रसिद्ध होने वाला है।
आप ये चाहते हैं कि पूरा गांव के हर एक हाथों में ये कला हो?
जी सर, मैं वही चाहता हूँ कि हमारे गांव में पूरे इसके हर घर में वो करें।
हाँ। हाँ। अच्छा।
और खेती बाड़ी का तो कम है, तो इससे तो रोज़गार भी मिलता है, पहचान भी मिलता है।
हाँ हाँ। हाँ। अच्छा, तो ये आपका प्रयास चल ही रहा है।
और ऐसे हम जी सर, इसमें हमें भी खुशी लगता है कि हम कुछ लोगों को सिखाएं, कुछ कर पाए।
अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत ज़रूरी भी है और कि हम अपनी कला को किसी दूसरों को छोड़कर जाएं ताकि वो अपने हाथों में कला बना रखे और रोजगार का साधन बनाए और किसी दूसरों को भी रोजगार के लिए प्रोत्साहित करिए।
जी सर।
बहुत बड़ी बात होती है आज के समय में, क्योंकि बहुत लोग होते हैं जो सिर्फ अपने को देखते हैं और आप चाहते हैं कि पूरा गांव।
जी सर जी। हाँ पूरा गांव शिल्पी ग्राम, मैं सोचता हूँ पूरे गांव में शिल्पी हो।
अच्छा।
ये मेरा सोच है, पता नहीं अब क्या हो पाएगा क्या नहीं तो।
अच्छा अच्छा। तो अभी भी अभी आपके बच्चे बच्चे सब का सीखे हैं?
हाँ सब सीखे हैं सर।
अच्छा।
पूरे परिवार करते हैं और हमारे वो गाँव भी है, उस मोहल्ले में भी करते हैं, पांडुपारा करके, पंजीगुड़ा में, भालूपारा में।
हाँ। हाँ। अच्छा। हम्म, खरीदारी के लिए कैसे करते हैं? कौन आते हैं बेचने के लिए, लेने के लिए?
इधर वो व्यापारी लोग भी आते हैं और कुछ बाहर के लोग भी आते हैं हमारे नाम से।
कुछ ब... अच्छा अच्छा। व्यापारी लोग भी आते हैं, बाहर के लोग भी आते हैं।
जी।
तो पहले तो ऐसा नहीं हो रहा होता होगा क्योंकि लोगों को जानकारी नहीं रहा होगा।
हाँ नहीं रहा सर, लेकिन हाँ अभी सब, अब गाँव भर में अकेला मैं सीखा था।
अभी सबको जानकारी मिल जाता है। पहले थोड़ा अच्छा पहले दिक्कत जा रहा होगा आपको।
बहुत दिक्कत गया, बहुत मुश्किलें आया, लेकिन हमने नहीं छोड़ा ये सब।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
हमें तो इस लकड़ी का भी बहुत हिसाब किताब देना पड़ता है फॉरेस्ट को, वहाँ भी दिक्कत आता है।
अच्छा अच्छा। अच्छा।
लेकिन वो सब अभी धीरे धीरे हमको पता चला सब कहाँ पे क्या करना है।
अच्छा अच्छा।
तो वो फॉरेस्ट में हम लोग भी पाँच सौ एक रुपया डी एफ खाता में पटाना पड़ता है साल भर का, तभी हमारा वो काम करने का वो परमिशन मिलता है।
अच्छा। अच्छा। अभी उम्र क्या है आपका?
मेरा पैंसठ साल सर।
पैंसठ साल। और साठ के बाद पेंशन चालू हो जाता है क्या?
जी, साठ के बाद
अच्छा। मतलब जो भी इस क्षेत्र में काम करेंगे उनका उम्र साठ के ऊपर होगा तो उसको पेंशन मिलना चालू हो जाएगा।
जी जी, जिसको पुरस्कार मिले रहेगा।
हाँ हाँ।
और इसमें जिसका बाल बच्चे नहीं है तो उनको भी कुछ गवर्नमेंट सुविधा देने का वो किया है।
अच्छा योजना में है।
हाँ योजना में है। दस पंद्रह सौ रुपया देते हैं जिसका बाल बच्चे सहारा नहीं है।
ठीक ठीक वो अच्छा।
अगर वो इसी शिल्पी से जुड़ा है तो भी उसको।
हाँ। अच्छा अच्छा।
ये सर हमारे तो पूजा तक वाला को उठा के ले जाते हैं लोग, वही दिक्कत है।
अच्छा। हाँ।
ये ये हमारा भ्रमर ढोलक में कार्विंग किया गया बस्तर आर्ट का पूरा पूरा बस्तर आर्ट यहाँ कलाकारी है।
वाह ये तो बहुत बढ़िया है। पूरा बस्तर आर्ट है इसमें। इतना बारीकी कलाकारी हाथ से।
ये हाथ से सर
वाह। अच्छा ये आपको मुख्यमंत्री द्वारा पुरस्कार मिले थे अभी हस्तशिल्प विकास बोर्ड द्वारा प्रमाण पत्र।
तो प्रमाण जी,
हाँ।
ये इसी से मिला था सर, ये इससे मिला था।
अच्छा हाँ। अच्छा इस में पूरे बस्तर को इसमें दर्शाया गया है।
हाँ, ये यहाँ की आदिवासियों का एक महुआ मुर्गी हुआ और सल्पी, ये आय का साधन है आदिवासियों का, उसी को दर्शाया गया।
महुआ हाँ हाँ। अच्छा। अच्छा।
ये घोटुल है, यहाँ पे नारायणपुर क्षेत्र में जो घोटुल
अच्छा घोटुल परंपरा।
अच्छा होटल तुम कल ही बात कर रहे थे ना?
परंपरा उसी का है।
दुर्गा लड़ाई को इस छोटे से लकड़ी के बोर्ड के माध्यम से अमिट कारीगरी एकदम अद्भुत कलाकारी करके बनाया गया है लकड़ी में देख सकते हैं। यहाँ पर कुछ लोग हैं जो अपनी मुर्गी को पकड़े हुए हैं और यहाँ ग्राहक से लेकर जो पैसा देने वाला है, पैसा लगाने वाला है, यहाँ लोगों की भी भीड़ है और ये दोनों आपस में लड़ा रहे हैं मुर्गे को। ऐसा यहाँ पर दर्शाया गया है। अच्छा यहाँ लांदा सेल्फी काफ़ी ज़्यादा में मिलता है प्राकृतिक औषधि वन के माध्यम से बनाया जाता है। तो यहाँ पर लांदा सेल्फी को भी दर्शाने का प्रयास किया गया है। बहुत सुंदर लग रहा है ये।
अच्छा मैनपुर, हिमाचल, उत्तराखंड, असम, गुजरात, छत्तीसगढ़।
हाँ वो हाँ वो मे, मेरा लड़का वहीं में काम करता है। ये है मेरा लड़का उसी में उसी कंपनी में काम करता है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो मेरा भी माल बनता है तो।
तो भैया का घर था, घर का स्थिति लगभग अभी ऐसी है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगा कि भैया जहाँ भी जाते हैं बाजी मार के आ जाते हैं इनका पूरा परिवार हस्तशिल्प में, चित्रकला में। ये बहुत हैरानी वाली बात है। बहुत बार पुरस्कार मिल चुका है, चेक मिल चुका है, सम्मानित हो चुके हैं और अभी लगातार पेंशन हर महीने प्रति माह गवर्नमेंट के द्वारा भी मिल रहा है। और अभी यह राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए प्रयास कर रहे हैं कि उस स्तर तक पहुंच पाएँ और लगातार इसके लिए मेहनत भी कर रहे हैं। जान के हमको हैरानी होता है कि जिस क्षेत्र में जाते हैं, नोएडा, दिल्ली, अभी अभी हाल ही में फिर पहला दूसरा दोनों इनाम घर के लोग ही पाए हैं। ये पाए हैं इनके भतीजा, मानना पड़ेगा, बहुत बड़ी बात है ये। वाह, नमस्कार। तो यहाँ पर लकड़ियों के कुछ बनाने का प्रयास किया गया है और इस प्रकार इस अंदाज में, और काफ़ी पुराना हो गया है, हिरन लग रहा है मुझे और यार कुछ जीव लग रहा है, लेकिन ये पुराना हो गया, पानी में पड़े पड़े सड़ भी गए हैं। और यहाँ एक और मूर्ति है, इसको।